हाँ जी, yes, very very good evening and welcome to the special, a very special session of cash flow mastery. एक तारीख है, <clears throat> एक तारीख है, चार बज गए हैं और मतलब क्या हुआ इसका, एक तारीख को चार बजे तो Cash Flow Show होना ही है। और इसकी शुरुआत करते हैं हम आज हैप्पी दिवाली के साथ में। चलिए, आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ, हैप्पी विश्वकर्मा डे। और ये पूरा त्योहारों का सीजन है और इस बार की खासियत ये रही कि दिवाली एक नहीं दो दो दिन मनाई जा रही है। थर्टी फर्स्ट को भी दिवाली और आज एक नवंबर को भी दिवाली। और इस दिवाली के पावन अवसर के ऊपर तो शुभ लाभ की हम बात कर लेते हैं। तो क्या रहा जी इस बार का शुभ लाभ? आमतौर पर देखा गया है कि दिवाली के पास का जो सीजन है ना, इसके अंदर मैक्सिमम कैश रिजर्व क्रिएट होने की संभावना होती है। तो आज हम उसी कैश रिजर्व की बात करने वाले हैं। ये होता क्या है कैश रिजर्व? आज का सेशन ना बड़ा छोटा, टू दी पॉइंट और स्पेसिफिक रखेंगे ताकि हम आज के सेशन की कंटिन्यूटी मेंटेन करें। और एक सिंगल बात जिसके ऊपर आज हम फोकस कर रहे हैं उसका नाम है cash reserve. Cash reserve business का अलग है और पर्सनल लाइफ का कैश रिजर्व बिल्कुल अलग है। तो बिजनेस का कैश रिजर्व क्या है? बिजनेस में जो एक्सपेंसेस हम कर रहे हैं मंथली देख लो, उसके अंदर टू स्टार्ट विद जो सैलरी है ना, मंथली सैलरी, जितनी सैलरी आपको हर महीने पे करनी है उसको तीन से मल्टीप्लाई करके उतना पैसा आपके पास सेपरेटली अवेलेबल होना ही चाहिए। नंबर वन, या तो आपके पास अगर बैंक हाँ जी, to the of times of the salary, to the extent of three time of the salary, वो यूटिलाइज्ड लिमिट अनयूटिलाइज्ड रहेगी बिजनेस के लिए। सप्लायर की पेमेंट कर लो, खर्चे कर लो, जो कुछ कर लो, लेकिन सैलरी के तीन गुना के बराबर का जो बिजनेस के अंदर मनी अवेलेबल है ना, वो बिजनेस का कैश रिजर्व है। उसके बाद जो कैश फ्लो आता जाता है, जो इनफ्लो आपका आता है, प्रॉफिट की परसेंटेज का आधा कम से कम हर महीने आपके पास कैश रिजर्व को इंक्रीज करता चला जाता है। यानी कि लायबिलिटी को रिड्यूस करना भी कैश रिजर्व क्रिएशन कहलाता है। किसकी बात कर रहा हूं मैं? ये बिजनेस की। सिमिलरली पर्सनल लाइफ के अंदर चले जाओ, आप चाहे प्रोप्राइटर हो तो ड्राइंग्स लो बिजनेस में से, पार्टनर हो तो सैलरी लो बिजनेस में से, डायरेक्टर हो प्राइवेट कंपनी के अंदर तो सैलरी लो, जो सैलरी आप ले लेते हो उस सैलरी का भी एक पोर्शन जिसको हम बोलते हैं फाइनेंशियल फ्रीडम अकाउंट, तो वो आपका एस आई पी के रूप के अंदर इन्वेस्टमेंट होता चला जा रहा है। जिसने बिजनेस के अंदर प्रॉफिट का आधा रिजर्व और इधर पर्सनल लाइफ के अंदर सैलरी में से एक हिस्सा जोड़ना शुरू कर दिया और इसको वे ऑफ लाइफ बना दिया ना, तो वहाँ पर काम करता है द लॉ ऑफ कंपाउंडिंग। और इसको एल्बर्ट आइंस्टाइन ने eighth wonder of the world बोला है कंपाउंडिंग को। कंपाउंडिंग की वजह से जो वेल्थ मल्टीप्लाई करती जा रही है, करती जा रही है, करती जा रही है, जितनी वेल्थ वारेन बफेट की अस्सीवें साल में थी, फिर वो बढ़ के पचासीवें में और कितनी हो गई, उसके नब्बे में, नाइन्टीज में है वो हमारा वारेन बफेट है, तो वहाँ पर बढ़ती चली जा रही है। इन सात आठ सालों में जो पैसे कमाए हैं ना वारेन बफेट साहब ने, सारी जिंदगी में उतने नहीं कमाए। हम तो कह रहे हैं साठ साल में रिटायर हो जाते हैं, तो जो उनकी कमाई होनी शुरू हुई है वो सत्तर अस्सी साल के बाद होनी शुरू हुई है। बाकी तो वो सारी जिंदगी इन्वेस्ट ही करते रहे हैं, ग्रो करते रहे हैं। बर्कशायर के नाम की कंपनी उन्होंने बनाई थी। तो ये लॉन्ग टर्म में के अंदर काम करता है। लेकिन लॉन्ग टर्म कितना, हम तो पंजाबी हैं, पंजाबी कहते हैं खाओ पियो मौज करो, खाओ पियो मौज करो, बाकी नब्बे परसेंट में से ना ये दस परसेंट तो रख दो फार्मूले के हिसाब से कैश रिजर्व को लेके। तो आज के सेशन में मेरा बड़ा ही सिंपल और क्लियर आपसे क्वेश्चन भी है और एक्सपेक्टेशन भी है। वो ये है, दिवाली पे मैं मान के चल रहा हूँ कि आपके बिजनेस के अंदर ना लीप्स एंड बाउंड्स के अंदर बिजनेस होता है, तो क्या आपने भी इस सीजन में जो पैसा कमा रहे हो, ये बन रहा है, उसको कैश रिजर्व में डालने का सोच लिया है कि नहीं सोच लिया? यस और नो, यस और नो, जरा बताओ जरा मुझे। कैश रिजर्व, कैश रिजर्व में क्या डालने वाले हो? तो कुछ पार्टिसिपेंट कह रहे हैं कि जगमोहन भाई कुछ तो क्या, अपने पवित्र पाल कह रहे हो, मैं नहीं यार <laughs> हले नहीं सोचा। तो पवित्र पाल जी, कोहली साहब, टाइम आ गया है, टाइम आ गया है। तो पहला क्वेश्चन क्या आ रहा है आपके दिमाग में पवित्र पाल जी, जब मैं बात कर रहा हूँ कैश रिजर्व की?
तो अ, जगमोहन जी एक्चुअली तो अ, ये काफी टाइम से एजेंडा पे है।
यस,
इनफैक्ट जब पहली बार आपको सुना तभी एजेंडा पे डाल दिया था, but I think postpone हो रहा था।
yes,
तो दिवाली के टाइम पे जब आपका मैसेज देखा तो मैंने कहा इससे अच्छा समय नहीं है।
<laughs>
फेस्टिवल ऑफ प्रॉस्पेरिटी में प्रॉस्पेरिटी का एक रिजर्व होना चाहिए।
यस,
और फॉर्चुनेटली हमने पिछले दो साल में, ढाई साल में, मतलब we have come to a point where मतलब we have no, मतलब अभी as of right now we are totally debt free.
Hmm, great.
मतलब अ, तो वो तो हमने कर दिया है एंड लिमिट हमारी बहुत छोटी सी है बट वो भी मतलब अनयूटिलाइज्ड है।
यस, राइट,
तो that is the journey we had in the last maybe about a year, year and a half.
ठीक है,
But अब थोड़ा सा now we want to move towards having a having a reserve and a bigger reserve and a bigger reserve.
Right.
तो that is that is the journey I wanted to start. इसलिए मैं सोचा तेरा दिवाली का टाइम है तो there is मतलब वो कहते हैं ना कि everything is aligned for me to go towards prosperity. तो I thought why not, why not seek your support.
हाँ बिल्कुल जी, बिल्कुल, एब्सोल्युटली यस। और इसके अंदर ना आपको मैं एक बड़ा गहरा सीक्रेट बताने जा रहा हूँ पवित्रपाल जी, ये बहुत कम लोगों को पता है। वो सीक्रेट ना कुछ इस तरह से काम करता है कि अगर हम सिंपल कोई कैश रिजर्व क्रिएट करने की कोशिश करते हैं ना, तो सीधा सीधा simple simple cash reserve create होता ही नहीं है। तो मैं आपको ना एक बड़ी अमेजिंग साइंस बताता हूँ ये। तो यहाँ पर मैंने एक डिस्कशन बोर्ड आपके सामने ओपन कर लिया है, तो क्या आपको मेरी स्क्रीन विजिबल है? ओके,
Absolutely.
तो यहाँ पर मैंने ना सेंटर में लिख दिया मनी। तो मनी ना हमें ये समझना पड़ेगा, जब हम कैश रिजर्व करके पैसा बढ़ाना शुरू करते हैं ना, तो ना इसका कोई अंत ही नहीं है। अगर हमने 99 रुपीज सेव किए हैं तो मन करेगा 999 हो जाए, तो हम कहते हैं कि चलो यार 9999 हो जाए, 99 9 करोड़ 99 करोड़, तो कभी पूरे नहीं होते जी। तो अब करें तो है ना, ऐसा ही है हमेशा ही कॉन्सेप्ट।
Sure. Absolutely.
<laughs> तो सेफ्टी सिक्योरिटी की ना कोई लिमिट नहीं है, अब कितना पैसा सेफ्टी के लिए ठीक होता है। अब इसके लिए एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है जिसको हम बोलते हैं money is energy. Money is energy. बस ये वाली जैसी साइंस समझ आ गई कि मनी एक एनर्जी है, तो अब हमें क्या करना होगा, हमें ना डिफाइन करना होगा ये मनी या ये एनर्जी चाहिए किस पर्पस के लिए, चाहिए किस पर्पस के लिए। उतना बड़ा और उतना जल्दी कैश रिजर्व क्रिएट होगा अगर हमारी नीड या डिजायर को हम लिख देंगे। लिखने मात्र से काम हो जाएगा। मान लीजिए आपका मन कर रहा है कि चलो ना यूएसए चलते हैं, 10 दिन लगा के आते हैं यूएसए के अंदर। अब जैसे ही आपने यूएसए बोला 10 दिन लगा कर आते हैं, तो इमीडिएटली ना इसके अराउंड एक पैसे की रिक्वायरमेंट खड़ी हो गई, मान लो 7 लाख रुपए की, कि बाय एयर जाएँगे, 10 दिन वहाँ जाना है तो 7-1 लाख रुपए चाहिए होंगे। अब ये 7 लाख ना अरेंज हो जाएँगे।
ये पता नहीं कहाँ से आ जाएंगे लेकिन आ जाएंगे। उसी तरीके से आपने सोचा कि यार एक काम करते हैं, एक ना हम अमेरिका में एक प्रॉपर्टी परचेज कर ही लेते हैं। तो पता लगा कि प्रॉपर्टी जो है तकरीबन तीन करोड़ रुपए की है। तो अब क्या होगा कि ये प्रॉपर्टी के जो तीन करोड़ रुपए हैं वो भी आ जाएंगे, कुछ ना कुछ बनना शुरू हो जाएगा। हम कहेंगे तीन करोड़ है, अच्छा तो इसमें कुछ हम टर्म लोन करवा लें क्या, एसेट अगर तीन करोड़ का है तो टर्म लोन डेढ़ करोड़ करा लेते हैं और वहां पर मेरी कोई रेंटल इनकम स्टार्ट हो जाएगी, उससे ईएमआई निकल जाएगी। तो अब क्वेश्चन ये आता है कि पहले अमेरिका आया कि पहले सात लाख रुपए आए, पहले प्रॉपर्टी आई कि पहले तीन करोड़ आए? है ना दिलचस्प बात। तो जो लोग कैश रिजर्व क्रिएट करना चाह रहे हैं उनको ये राइट हैंड साइड पे लिखना होगा, ये लिखना होगा, ये लिखना होगा। अब जैसे ही हमने चाइल्ड Education लिख दिया ना, तो चाइल्ड Education के लिए जो बारह लाख रुपए चाहिए वो आ जाएंगे। अब क्योंकि बारह लाख रुपए चाहिए तो उसके लिए ना यहाँ लेफ्ट हैंड साइड पे ना अपने आप आइडिया भी आने शुरू हो जाएंगे कि मैं जो बिजनेस कर रहा हूँ, ये जो मैं ग्लास का, शीशे का बिजनेस कर रहा हूँ, इसको मैं सेंट्रलाइज करूँ, डिसेंट्रलाइज करूँ, इसको फ्रेंचाइजी पे दूँ। अच्छा बारह लाख रुपए चाहिए, तीन करोड़ रुपए चाहिए, तो एक काम करता हूँ सिक्योरिटी डिपॉजिट लेता हूँ। तो वहां से ना आइडिया आने शुरू हो जाएंगे, तो पता लगेगा कि मनी इज इन माइंड। अच्छा, अब कहानी समझ में आ गई, अब कहानी समझ में आ गई कि सबसे पहले हमें ये देखना है कि चाहिए क्यों और कितने चाहिए, उससे अकॉर्डिंगली हमें आइडियाज आने शुरू हुए, क्योंकि मनी तो हमेशा माइंड के अंदर थी। तो मैं हर किसी को कहता हूं कि कैश फ्लो ना ऑलरेडी आपके अंदर बसा हुआ है। हम सोच रहे हैं कि शायद पैसा बहुत सारा रिजर्व के रूप में इकट्ठा कर लें, फिर जब भी किसी चीज की रिक्वायरमेंट होएगी ना वो पूरी हो जाएगी। लेकिन ये भी ह्यूमन साइकोलॉजी बोलती है कि हमारे पास जितने पैसे होते हैं ना, हमें उससे ना तीस चालीस लाख रुपए महंगा ही घर पसंद आता है। <laughs> हम कहते हैं यार गुड़गांव में घर लेना है, वहां पर ना तकरीबन एक सात एक करोड़ की जगह मुझे बड़ी पसंद आई है, है मेरे पास छह करोड़ रुपए। अच्छा, जब हमारे पास दो करोड़ थे तो हमें जनकपुरी का चार करोड़ पसंद आता है, जब हमारे पास पचास लाख थे तो हमें विष्णु गार्डन का बहत्तर तिहत्तर लाख का पसंद आता है। तो हमेशा ना इतना फालतू, यानी कि जब हमारे पास पैसे होंगे तो उससे ज्यादा की ही हमारी पसंद निकल कर आएगी। तो ये है मनी इज एनर्जी, पहले नीड डिफाइन होना। तो सोचो अगर किसी इंसान ने अपना पोर्टफोलियो ही पूरा का पूरा सोच लिया हो सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग के द्वारा कि what is my age right now और मेरी ऑब्लिगेशंस क्या हैं और मेरा आने वाले समय के अंदर जो जो बेंचमार्क आउटफ्लो होने वाले हैं, चाहे वो Education हो, चाहे वो ट्रैवल हो, चाहे वो घर हो, चाहे कार हो, उसके बाद उसके अकॉर्डिंगली कैश रिजर्व की एक फिगर निकल कर आती है। तो आप मंथली अगर दो लाख नहीं तो पचास हजार सही, पचास हजार नहीं तो दस हजार सही, तो जब वो मोमेंटम क्रिएट होता है तो वहां से पैसे क्रिएट होने शुरू हो जाते हैं। तो क्या कहना चाहोगे इसके ऊपर ओवरऑल मोहितपाल जी?
एकदम ठीक कहना है सर, परफेक्ट। मतलब जब we we bought a house I think last year only, <laughs> तो जो बजट लेकर गए थे उससे ऊपर का ही पसंद आया। That is always the case, that is always the case. I I totally agree with you. और वही है that I think शायद जब तक we don't have a clear purpose और we don't define कि हमें ये रिजर्व किस चीज के लिए बनाना है, तो वो कभी प्रोसेस स्टार्ट ही नहीं होता।
Right, absolutely,
तो तो yeah yeah I I totally agree with you and excited कि इसको कैसे स्टार्ट करेंगे।
got it, thank you. तो अब इसके लिए जो सबसे पहला स्टेप ये है, जो आज के सेशन का क्रक्स भी है, वो है कैश रिजर्व। अब कैश रिजर्व का मतलब ये हो गया कि कैश रिजर्व ना कमा कर नहीं, कैश रिजर्व जो है वो अपनी हैबिट से क्रिएट होता है। अगर अब किसी की हैबिट है कि उसको मंथली हंड्रेड रुपीज ही इन्वेस्ट करने हैं ना, तो क- कब ये हंड्रेड थाउजेंड में, थाउजेंड लाख में, लाख जो है वो टेन लाख में और एक करोड़ में कन्वर्ट हो जाएंगे। But creating cash reserve is a habit, amount is immaterial. तो तो इंसान की जिंदगी अब क्या है, तो मैं अब एक फाइनल स्टेटमेंट दे रहा हूं कि what ever, हाँ, what ever जो मैंने लाइन पढ़ी है, whatever the mind of a person can perceive he can achieve. जो सोचोगे वो होना ही है। तो जब ये बिल्कुल बात सत्य है, या आप अपने खुद के पैसों से कर लोगे जो आपने इकट्ठे किए हैं, या हो सकता है कि आपका किसी के साथ में ज्वाइंट वेंचर हो जाएगा, हो सकता है कि कोई कोई इन्वेस्टर आ जाएगा आपके सपनों के अंदर, हो सकता है कि कहीं पर हम वहां जाकर शेयर होल्डर बन गए और हम जो हासिल करना चाह रहे थे वो हो गया। कुछ भी हो सकता है। अपने पैसे लगे, ज्वाइंट वेंचर हो, कोई इन्वेस्टर हमें मिल जाए या हम किसी के इन्वेस्टर बन जाएं, क्या फर्क पड़ता है। जो हम चाहते थे वो सपना तो पूरा हो रहा है ना।
तो अब सारी डिस्कशन को कंक्लूड कर लेते हैं। कंक्लूड ये करते हैं कि दिवाली का मौसम है जी, दिवाली के मौसम में एक हैबिट डेवलप कर ली जाए कि अब इस सीजन के अंदर अपना एक पैसा हमें रिजर्व के रूप में पौधा लगा लेना है और उसको बढ़ाते चले जाना है। अगर ऑलरेडी है तो उसको इस ब्लू कलर की डायरी के अंदर मेंशन कर लेना है और फ्यूचर के गोल डिसाइड कर लेने हैं। वीकली बिजनेस का cash reserve, monthly personal cash, cash reserve create होता चला जा रहा है। पैसा जितना भी है बहुत है, ग्रेटिट्यूड है, धन्यवाद है, थैंक यू है, जितना भी है, लाख रुपए तो वो भी बहुत है, करोड़ भी बहुत है, हजार करोड़ भी बहुत है, अरबों खरबों भी बहुत, जितना है उसके लिए ग्रेटिट्यूड है। बस ये देखना है कि अब मेरे मन में इच्छा क्या आ रही है, नीड क्या आ रही है, डिजायर क्या आ रही है, और उसके लिए मैं कितना ज्यादा, लाइक मेरी डिजायर कितनी स्ट्रांग है, वो कहीं इधर उधर के इन्फ्लुएंस से, दिखावे से तो नहीं आ रही, या मेरी अंदर की कोई डिजायर है। तो जितनी स्ट्रांग डिजायर होएगी तो उस डिजायर के अकॉर्डिंगली अब हमें ट्रस्ट करना है, तो पैसे के लिए कोई ना कोई आइडियाज तो हमें मिल ही जाएँगे और उतने की ही मनी क्रिएट हो जाएगी। और मजे की बात यह है उससे थोड़ी सी कमी क्रिएट होती है। <laughs> ये भी है। तो बस।
मनी एक्चुअली उतना ही क्रिएट हो जितना हम चाहते हैं, डिजायर और बढ़ जाती है।
हाँ।
<laughs> क्योंकि पसंद वही आता है ना जो थोड़ा सा बाहर होता है।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। तो इस जर्नी को हम कंटिन्यू करते चले जाएँ, करते चले जाएँ, करते चले जाएँ। तो अब मुझे बताओ कि कितने लोग जो हैं अब वो कह रहे हैं कि from today onward, from today onward वो फोकस करने वाले हैं अपने कैश रिजर्व के ऊपर। अगर आप फोकस करने वाले हो तो प्लीज टाइप यस, और अगर कोई क्वेश्चन आ रहा है तो please type Q for question. I got your point, I got your point. तो आज की दिवाली का एक ही पंद्रह मिनट का छोटा सा टॉपिक था कि मुझे आज के सेशन को कंटिन्यू करना है, कैश रिजर्व के ऊपर हमने बात करनी है और आपकी जिंदगी में खुशियाँ बनी रहे। So thank you very much everybody for participating today and have a great and amazing festive season. और हम भी जरा फैमिली के साथ अब निकल रहे हैं, गुरुद्वारे जाना है आज। <laughs> चलिए चलिए ठीक है, okay ji, thank you, have a great and amazing time, bye. Happy Diwali to everyone in your family, in your company and personal life. Bye.
Wish you very happy Diwali, Jagmohan ji. Thank you so much.
Thank you. Bye.